अयोध्या के राम मंदिर में दिये जाने वाले सबसे कीमती और अनोखे उपहार 1. सोने के कलश और धनुशबाण पटना के हनुमान गढ़ी मंदिर की ओर से अयोध्या के राम मंदिर को दठवर्ष के चल्ला श्री निवास शास्त्री ने सोने और चांदी से बनी आठ किलो की चरण पादुका को अपने सिर पर रख नंगे पाव हैदराबाद से अयोध्या आए और योगी आदित्यनात को चरण पादुका भेट किया आपको बता दू कि ये उस रास्ते से पैदल चल कर आए जिस रास्ते से भगवान श्री राम रामेश्वरम से अयोध्या पहुंचे थे नमबर तीन चहसो किलो घी राजिस्थान के जोध्पुर से अयोध्या के राम मंदिर के लिए चहसो किलो घी एकसो आठ कलशों में रखकर जोध्पुर से पाँच रतों में अयोध्या लाया गया इस घी से भगवान श्री राम का अभिशेक किया जाएगा और 22 तारीख को इस घी से पूरे अयोध्या राम मंदिर में दीब जलाए जाएंगे गुजरात से अयोध्या आई 108 फीट लंबी अगरबत्ती इसे दुनिया की सबसे लंबी अगरबत्ती कहना गलत नहीं होगा आपको बता दू कि इस अगरबत्ती को बनाने में लगभग 3-4 महीने का समय लगा है और इसकी लागत लगभग 3-4 लाख परी है कहा जाता है यह अगरबत्ती डेड़ से 2 महीने तक जलेगी और आसपास के 3-4 किलो मीटर तक इसकी खुशबू से भक्तों का मन मोहेगी नमबर 5-400 किलो का ताला अलीगड के एक बुजर्ग जोडे सत्यप्रकाश शर्मा और उसकी पतनी ने अयोध्या के राम मंदिर के लिए 400 किलो का ताला भेट किया आपको बता दू कि इस ताले को बनाने में 6 महीने का समय लगा बात करे इसकी लंबाई की तो वो 10 फीट है औ जो 9 देशों का समय बताती है ये दुनिया की पहली घड़ी होगी जो 9 देशों का समय बताती है नमबर 7-1100 किलो का दीप अयोध्या के राम मंदिर के लिए गुजरात के वडोदरा से 1100 किलो का विशाल दीप पहुंचा यह दीप इतना विशाल है कि इस दीप में 500 किलो घी समा सकता है इस दीप को जलाने के लिए 15 किलो रूई का बाती बनाई गई है कहा जाता है इस दीप को जब जलाया जाएग तो ये लगभग दो से ढ़ाई महीने तक जलेगी और इसे केबल सुद्ध घी से जलाया जाए